Khamma Ghani sa आज का जो वीडियो है इसके अंदर मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा ये वाला मेकअप लुक। और इस मेकअप लुक को क्रिएट कर सकते हैं बाईसा अपने किसी भी फैमिली फंक्शन या फिर किसी भी वेडिंग में। और जिनकी शादी हो चुकी है वो लोग शादी के बाद भी इस मेकअप को किसी भी शादी पार्टी या किसी भी फंक्शन में आप लोग इसको क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और इसके अंदर मैंने आप लोगों को सारी स्टेप बाय स्टेप सब बताया है कि मैंने यहाँ पे कौन कौन से प्रोडक्ट यहाँ पे यूज़ करे हैं। सारे प्रोडक्ट आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पे न्यूट्रीडर्म का मैंने यहाँ पे लोशन अप्लाई किया है जो कि बहुत ही बेस्ट है आपकी स्किन के लिए। Then उसके एक मिनट के बाद मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है प्राइमर। और मेकअप से पहले प्राइमर बहुत ही ज़रूरी होता है because आपकी जो स्किन के जो पोर्स होते हैं उसके अंदर तक मेकअप ना जाए और जो आपके पोर्स ओपन पोर्स होते हैं ना उनको क्लोज़ करने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। तो इसलिए प्राइमर लगाना बहुत ही कंपलसरी है। Then मैं अपने जो भी डार्क सर्कल्स हैं, जो भी स्पॉट होते हैं ना उनको हाईलाइट करने के लिए मैं यहाँ पे हाईलाइटर यूज़ कर रही हूँ। जितने भी प्रोडक्ट हैं उनका आपको नाम और लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा, तो आप वहाँ से ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। सो, उसको मैं अच्छे से तरीके से ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर दूँगी। ब्लेंड करने के बाद मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगी फाउंडेशन। ओके, तो मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ मेबेलिन का फिट मी फाउंडेशन, जिसको मैंने पूरे फेस पे अच्छे तरीके से टैप टैप कर लिया है। Then मैं उसको ब्रश से जो फाउंडेशन ब्लेंड करने का जो ब्रश होता है ना उससे मैं अच्छे तरीके से पूरे फेस पे इसको अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लूँगी। और आपको अच्छे तरीके से ब्लेंड करना है because foundation काफ़ी जल्दी से मैट हो जाता है, जिसकी वजह से वो ब्लेंड नहीं हो पाता है। तो आप चाहे तो ब्यूटी ब्लेंडर से भी कर सकते हैं या फिर ब्रश से भी कर सकते हैं, बट मुझे ब्रश से काफ़ी अच्छा लगता है इसको ब्लेंड करना और बहुत ईजीली हो जाता है। Then मैं यहाँ पर एक आई शेडो पैलेट ले रही हूँ, जिसमें से मैं यहाँ पर ब्राउनिश और थोड़ा सा ग्रे शेड ले रही हूँ, जिससे मैं अपने आईब्रोज़ को फिल करूँगी। और जो ब्लैक कलर होता है ना उससे फिल करने से बहुत ही आर्टिफिशियल लगती है आपकी आईब्रोज़, इसलिए मैं हमेशा ब्राउन शेड या थोड़ा सा जो ग्रे ब्राउन मिक्स जो शेड होता है ना, हमेशा मैं उसी से प्रेफर करती हूँ कि मैं उसी से अच्छे तरीके से ब्लेंड करूँ। और आप लोग भी आ, कभी भी ब्लैक से मत किया करो because वो काफ़ी आर्टिफिशियल आईब्रोज़ लगती हैं और नेचुरल बिल्कुल भी नहीं लगती है। तो मैं उसको अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लूँगी।
ओके then मैं यहाँ पे एक स्पूली लूँगी जिससे मैं अपने आईब्रोज़ को अच्छे से सेट कर लूँगी, जिससे कोई भी अगर हार्श लाइन या फिर अगर कोई भी जो शेडो आई शेडो जो मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, अगर वो एक जगह इकट्ठा हो जाता है ना तो वो ब्रश की हेल्प से अच्छे से पूरे आईब्रोज़ में लग जाता है। तो मैं मैं ब्यूटी पीपल का आई शेडो पैलेट ले रही हूँ। ये पूरा बहुत ही अच्छे कलर्स हैं इसके अंदर, जिसके अंदर मैं थोड़ा सा ऑरेंजिश और पीच जो कलर होता है ना वो दोनों मिक्स करके मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगी। सो मैं आई शेडो वाले जो ब्रश होता है ना, उससे मैं आउटर कॉर्नर से ब्लेंड करते हुए इनर कॉर्नर तक लाऊँगी। पूरे आईलिड पे सेम ही शेड अप्लाई कर रही हूँ मैं यहाँ पर। ओके, इसको बहुत अच्छे से मैंने ब्लेंड कर लिया है। Then मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ये ग्लिटर शेड है और थोड़ा सा ऑरेंज और पीच जो मिक्स कलर होता है ना ना ही ये बहुत डार्क ऑरेंज है और ना ही पीच है मतलब उसका बीच का कलर है और ये बहुत सुंदर ग्लिटर शेड है। I think आप लोगों को इसमें कैमरे में ढंग से नहीं दिख रहा होगा बट ये थोड़ा सा शिमरी शेड है जिसको मैं अपने आईलिड पे अप्लाई कर रही हूँ ब्रश से। Then मैं यहाँ पे क्या करूँगी, जो गोल्डन शेड जो होता है ना, उससे मैं फिंगर की हेल्प से इसको मैं अप्लाई करूँगी अपने सेंटर आईलिड पर। और इससे जो शेड आता है ना, बहुत ही प्यारा पार्टी लुक देता है। मतलब बिल्कुल अगर आप पार्टी या शादी अटेंड कर रहे हैं ना तो उसके लिए बेस्ट है। मतलब इतना नेचुरल मेकअप लगता है और ऐसा भी नहीं लगता है कि आपने बहुत ज़्यादा आई मेकअप करा हुआ है। बट नेचुरली बहुत ही प्यारा लग रहा था तो आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई करना। Then मैं यहाँ पे मेबलिन का ये लैश मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ सॉरी। और मस्कारा अप्लाई करने के बाद मैं यहाँ पे फॉल्सीज अप्लाई कर लूँगी और मैं ये ऑफ़ कैमरा करूँगी because आज भी मुझे फॉल्सीज अप्लाई करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। ओके तो यहाँ पे मैंने अपने जो फॉल्सीज होती है फेक लैशेज़ वो मैंने अप्लाई कर लिया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है कि आप लोग भी इसको अप्लाई करो बट इसको अप्लाई करने के बाद ना मेकअप का जो लुक होता है ना वो बहुत ही सुंदर आता है। और यहाँ पे मैं सेम जो दूसरा मतलब सेम ब्रांड का आई शेडो पैलेट है और मैं उसमें से आ, ले रही हूँ हाइलाइटर वाला शेड जिसमें मैं अपने इनर कॉर्नर पे अप्लाई कर रही हूँ। इससे जो आपका मेकअप आई मेकअप होता है ना वो कंप्लीट हो जाता है और बहुत ही खूबसूरत आपकी आइज़ लगती है। Then मैं यहाँ पे डार्क ब्राउन शेड ले रही हूँ अपने मेबेलिन का जो आई शेडो पैलेट है उसमें से, जिसमें से मैं अपना ब्राउन शेड लेके और जो लोअर जो लैशेज़ होती है ना उसके ऊपर अप्लाई कर रही हूँ। आप चाहे तो काजल भी अप्लाई कर सकते हैं। मैं यहाँ पे काजल अप्लाई नहीं कर रही हूँ तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे शेड दे रही हूँ, जिससे काफ़ी अच्छा लगता है। Then मैं यहाँ पे लैक्मे के लिक्विड लिपस्टिक अप्लाई कर रही हूँ और ये जो लिपस्टिक है ना ये भी काफ़ी सुंदर शेड है। ये कोरल जो कलर आता है ना, कोरल शेड है ये, ऑरेंज और पीच मिक्स होता है। और अगर आपने ऑरेंज ऑरेंज या पीच इस तरीके का अगर पोशाकें पहन रखी है ना तो उसके साथ ही ऐसी लिपस्टिक्स बहुत सुंदर लगती है। इसमें थोड़ी सी ब्राइट लग रही है बट इतनी ब्राइट नेचुरली नहीं लगती है। अब मैं यहाँ पे ब्लश अप्लाई कर रही हूँ और ब्लश का मैं लिंक आप लोगों को नहीं दे पाऊँगी because वो यहाँ पे इंडिया का नहीं है तो वो ईज़िली नहीं मिल पाएगा। और यहाँ पे अच्छे तरीके से ब्लश अप्लाई करने के बाद हाइलाइटर अप्लाई कर लूँगी और मैं यहाँ पे ज्वेलरी वेयर कर लूँगी। तो मैं यहाँ पे ये ज्वेलरी वेयर कर रही हूँ, बहुत ही सिंपल ज्वेलरी है। और अगर आपकी घर की शादी है तो आप अपने अकॉर्डिंग ज्वेलरी को यहाँ पे वेयर कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे आप लोगों को एक लुक दे रही हूँ। स्पेशली मैंने यहाँ पे आपको मेकअप लुक दिखाया है तो ज्वेलरी आप अपने अकॉर्डिंग भी वेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे आ, मैंने अपने इयररिंग्स और जो भी है ना वो ज्वेलरी मैंने पहन ली है और बाकी का जो फाइनल लुक है वो मैं आपको आगे दिखाऊंगी। और हाँ, मैं यहाँ पे हाइलाइटर लगाना भूल गई थी तो उसको मैं सबसे लास्ट में अप्लाई कर रही हूँ। तो यहाँ पे लिक्विड हाइलाइटर है, इसको मैं अपने चीक्स पे, नोज़ पे और थोड़ा सा चिन पे मैं इसको अप्लाई कर लूँगी। और जो भी मुझे हाई पॉइंट्स अपने हाईलाइट करने हैं ना उनको मैं अच्छे से हाईलाइट कर लूँगी। आप चाहे तो उसको फाउंडेशन के साथ भी मिक्स करके अप्लाई कर सकते हैं। और ये है मेरा फाइनल लुक जिसके अंदर मैंने अपनी जो शीश फूल होता है ना वो मैंने यहाँ पे वेयर किया है और चूड़ा मैंने वेयर कर लिया है। सो ये है मेरा फाइनल लुक। I hope आप लोगों को मेरा ये लुक पसंद आया होगा। बहुत ही सिंपल इजी मेकअप लुक है। अगर आप बिगनर हैं, अगर आप लोगों को ज़्यादा मेकअप करना नहीं आता ना तो भी आप लोग बहुत आराम से इस मेकअप को कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे जब भी मेकअप लुक दिखाती हूँ तो मैं बहुत ऐसा मेकअप नहीं दिखाती हूँ जो आप नॉर्मली नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो बाईसा है वो भी इस मेकअप लुक को ट्राई कर सकते हैं। और जिनकी शादी हो चुकी है, शादी के बाद भी अगर आप न्यूली वेड हैं तो भी आप इस मेकअप को ट्राई कर सकते हैं। I hope आप लोगों को मेरा ये मेकअप लुक पसंद आया होगा। पसंद आया तो करना है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दें, जिससे मेरे आने वाली कोई भी वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके।